ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं ज्योतिष vastu और आप। और क्या सुखद विवाहित जीवन के लिए vastu दोष से छुटकारा पाना जरूरी है, आखिर क्यों, जानते हैं vastu के विशेषज्ञ पंडित Pawan Kaushik जी से। जी पंडित जी।
जी दर्शकों, अगर आपके घर में vastu दोष है तो उसका दुष्प्रभाव तो आपको झेलना पड़ता ही है। Vastu दोष अगर है तो आप उसके दुष्प्रभाव को झेलने के लिए विवश हैं, उसको ठीक कीजिए, उपाय किए जा सकते हैं। एक चीज मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे दर्शकों के मन में हमेशा ये शंका रहती है कि क्या तोड़फोड़ ही करनी पड़ेगी, क्या इसको पुनः बनाना पड़ेगा। दर्शकों, vastu दोष को आप दो कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो बहुत ही जो बड़े vastu दोष होते हैं जिनमें तोड़फोड़ अत्यंत आवश्यक हो जाता है, लेकिन अक्सर वो कम पाए जाते हैं। और ऐसे बहुत सारे vastu दोष हैं जो छोटे-छोटे vastu दोष होते हैं और उनको बाकायदा हम उपायों के जरिए ठीक भी कर सकते हैं, तोड़फोड़ की आवश्यकता वहां पे नहीं पड़ती। कुछ vastu दोष तो ऐसे हैं जो केवल फर्नीचर को मूव करके ही आप ठीक कर सकते हैं। ऐसे छोटे-छोटे उपाय मैं कोशिश करता हूं, मेरा पूरा प्रयत्न रहता है कि इस प्रोग्राम के माध्यम से आपको मैं बता पाऊं और आप स्वयं ही ठीक भी कर पाएं। अगर आपके घर में तनाव रहता है, पति पत्नी के मध्य में किसी प्रकार की समस्या रहती है, तो छोटे-छोटे उपाय आप बिल्कुल ध्यान दें और आप उनको अवश्य करें। पति पत्नी दोनों एक साथ ईशान कोण में बैठकर पूजा करें। यहां यह बता देना आवश्यक है कि ईशान कोण केवल पूजा के लिए बना है, वो सब प्रकार से शुद्ध होना चाहिए और त्रुटि रहित होना चाहिए। इसके अतिरिक्त पति पत्नी अगर गृह स्वामी हैं तो वो नैऋत्य कोण में सोएं। घर में पति पत्नी का हंसता हुआ एक चित्र उनके बेडरूम में अवश्य लगा देना चाहिए। इससे भी आपके घर में जो है सकारात्मक ऊर्जा आती है और पति पत्नी के मध्य सामंजस्य का अभाव अगर है तो वो समाप्त हो जाता है। इसके अतिरिक्त अगर आप संध्या के समय तुलसी में दिया जलाते हैं, तुलसी में दीपक प्रज्वलित करते हैं, तो उससे सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश करेगी ही। तुलसी का पौधा आपको पता है कि आयुर्वेद ने भी इसके गुणों को माना है और तुलसी का पौधा आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा हमेशा बनाए रखता है। अपने घर में तुलसी को आप स्थान दें, संध्या के समय इसमें दिया अवश्य जलाएं और इसकी पूजा अगर आप करेंगे तो घर में नकारात्मक ऊर्जा आपकी नष्ट होती चली जाएगी। एक चीज मैं दर्शकों को बताता रहता हूं कि एक कार्य तो आप निश्चित तौर पर कर ही लें कि कम से कम 5 शनिवार शाम के समय दीपक अपनी रसोई में प्रज्वलित करें, इससे भी आपको काफी लाभ मिलेगा।
और हमारे साथ हमारे कॉलर्स जो जुड़े हुए हैं उनसे हम बात करते हैं। मनीष हमारे साथ लखनऊ से। मनीष, अपनी डिटेल्स बताइए और आप अपना सवाल पूछिए।
मनीष, क्या आप हमें सुन सकते हैं? लगता है मनीष से हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है। अगले कॉलर को अपने साथ लेते हैं। गिरीश है हमारे साथ बीकानेर से। गिरीश, अपनी डिटेल्स बताइए और आप अपना सवाल पूछिए।
हाँ पंडित जी नम, नमस्कार।
नमस्कार जी गिरीश जी।
हाँ सर मेरा डेट ऑफ बर्थ है इक्कीस अगस्त
जी
उन्नीस सौ पचहत्तर।
जी, टाइम बताएं।
सुबह दस बज के तीस मिनट।
जी, और जन्म कहाँ का है?
ये रतनगढ़ है अभी राजस्थान में रतनगढ़ रतनगढ़ रतन रतनगढ़।
रतनगढ़ का कहाँ पड़ता है? जी, क्या जानना चाह रहे हैं आप?
हाँ पंडित जी एक साल से मेरा समय बहुत खराब चल रहा है और हम्म, मेरा ये कारक ग्रह कौन सा है ये और मतलब दुष्प्रभाव कौन सा ग्रह दे रहा है सर?
जी, आपकी आपकी गिरीश जी आपकी आवाज वैसे काफी कट रही है, जहां तक मैं आपकी पत्री बिल्कुल ढंग से मैं सुन नहीं पा रहा हूं, लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि आप मांगलिक हैं, नंबर एक बात। नंबर दो बात, गुरु आपके कारक नहीं है और सप्तम हाउस में विद्यमान है, और कहते हैं कि स्थान हन्यते गुरु, यानी गुरु सप्तम स्थान में तो समस्याएं करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ आपको मानसिक रूप से भी परेशान करने की क्षमता रखते हैं। और विशेषकर अप्रैल 2011 तक तो गुरु में आपके चंद्रमा चल रहे हैं, तो वो आपके लिए समय ज्यादा शुभ नहीं कहा जा सकता। आप यहां पे गणपति की पूजा करें, गणेश जी को आप बुधवार से शुरू करके अगले बुधवार तक नित्य उनके चरणों में दीपक जलाएं और लड्डू का भोग लगाएं। एक आपको यहां पे अमेरिकन डायमंड पंच धातु में बनवा के अवश्य धारण कर लेना चाहिए, आपके लिए अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि आपकी पत्री में जो आपके शुक्र हैं वो थोड़े से यहां पे कमजोर हैं, उनको बल देने की आपको आवश्यकता है।
और अगले कॉलर हमारे साथ गुड़गांव से हैं, संध्या है हमारे साथ। संध्या, आप अपनी डिटेल्स बताइए और आप अपना सवाल पूछिए।
नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार जी संध्या जी।
अ, मैं आपको कई बार से मिला रही हूँ, आज मेरा मिल पाया, इसके लिए मैं बहुत अच्छा लग रहा है मुझे, आपसे बात हो पा रही है मेरी।
जी जी, स्वागत है आपका संध्या जी।
मुझे अपने बेटे के बारे में पता करना है।
जी
अ, उसके डेट ऑफ बर्थ है 19 सितंबर 2000।
जी,
अ, वो थोड़ा पढ़ने में ध्यान नहीं लगा पाता, ढंग से इसकी पढ़ाई नहीं हो पा रही है।
उसका टाइम ऑफ बर्थ और बता दें।
अ, तीन बज के पचास मिनट दोपहर का।
दोपहर तीन बज के पचास मिनट। जन्म कहाँ का है?
अ, गुड़गांव का ही है।
गुड़गांव का। अब बताइए जी आप। देखिए प-,
तो कैसा है इसका, मतलब पढ़ने में रहेगा?
देखिए पढ़ने की मैं आपको बता दूं कि इसको जो है 2016 तक मंगल की दशा चल रही है। मंगल इसके अनुकूल नहीं है, अष्टम स्थान पर बैठे हुए हैं, सूर्य भी इसके अनुकूल नहीं है। इसके जो अनुकूल ग्रह हैं वो बहुत ही बढ़िया लक्ष्मी योग बुध और शुक्र इसके नवम भाव में बना रहे हैं, दोनों ही चित्रा नक्षत्र में एक साथ विद्यमान है, बहुत ही शुभ संकेत है पत्री के लिए। लेकिन जो इसका विद्या वाला स्थान है वहां पे गुरु, चंद्र और शनि बढ़िया युति नहीं कही जा सकती, क्योंकि चंद्र और शनि यहाँ पे रोहिणी और कृतिका नक्षत्र में बैठे हैं, अशुभ हैं।
तो एक तो आप बच्चे के गले में आप एक नीली और एक पन्ना, ये दोनों का एक संयुक्त लोकेट बनवा के इसको धारण करवा दें। इसके अतिरिक्त बच्चे के हाथ से आप 200 ग्राम चने की दाल 5 वीरवार केवल दान करवा दें और त्रिभागी पूजा अगर आप इसकी करा पाती हैं तो इसके लिए बहुत ही शुभ रहेगा बच्चे के लिए।
और अगले कॉलर हमारे साथ अजमेर से जुड़ रहे हैं, गजेंद्र है हमारे साथ। गजेंद्र, डिटेल्स बताइए और सवाल पूछिए।
सत्रह ग्यारह पैंसठ
जी।
सत्रह ग्यारह पैंसठ बीस बजकर पैंतालीस मिनट।
जी, जन्म कहाँ का है?
अजमेर का।
अजमेर का। क्या जानना चाह रहे हैं आप?
मैं जीवन में तरक्की चाहता हूँ महाराज जी।
हाँ जी, आपने कोई रत्न धारण कर रखा है?
नहीं, कुछ भी नहीं कर रखा है।
जी कर लीजिए, करना पड़ेगा आपको, क्योंकि मंगल और शुक्र की युति है आपकी पत्री में, तो शुक्र आपके काफी ज्यादा यहाँ पे दबे हुए हैं। तो यहाँ पे अगर आप एक डायमंड तो पहन लें व्हाइट गोल्ड में, तो सोने पे सुहागा है, बहुत ही बढ़िया आपके शुक्र आपको रिजल्ट देना प्रारंभ कर देंगे। इसके अतिरिक्त आप पन्ना अवश्य पहन लीजिए, पन्ना आपके लिए बहुत ही जरूरी है क्योंकि आपके लग्नेश हैं और पीड़ित हैं, और जो आपकी पत्री है इसमें जल तत्व की प्रधानता है, तो आपके निर्णय जो है वो गलत होने की पूरी पूरी संभावना ये पत्री दिखाती है, तो उसके लिए आपको पन्ना धारण कर लेना चाहिए।
चलिए इसी के साथ यहाँ पर हम रुकेंगे एक बहुत छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं जाएगा नहीं, जल्द ही हाजिर होते हैं।